मेन वीडियो पर आने से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि किस किस को लगता है कि तुम्हारी भाभी ने कैप्टन मार्वल का पार्ट कैरल डानवर्स के कैप्टन मार्वल से ज्यादा अच्छा प्ले कर दिया। प्लस ये भी बताना कि अर्थ में ऐसा कौन सा एवेंजर या कैरेक्टर है जो तुम्हारी भाभी गाया को टक्कर दे सकता है, एंड इफ पॉसिबल रीजन भी दे देना ताकि मुझे समझने में आसानी हो आपका perspective. Now coming back to the video, देखते हैं कि गाया के पास किस किस कैरेक्टर्स के पावर है एंड कौन कौन से उसने यूज किए इस सीरीज के अंदर। नोट, हम यहाँ gravik के पावर ट्रांसफॉर्मेशन को भी काउंट करेंगे क्योंकि वो दोनों को पावर्स हार्वेस्ट से मिला था, मतलब कि जो पावर gravik के पास है वो पावर मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे गाया के भी पास होगा। शुरू करते हैं gravik के ट्रांसफॉर्मेशन से, जो कि मोस्ट प्रोबेबली हल्क का मिनी वर्जन था, जिसके वजह से उसके शर्ट वगैरह यहाँ पे फट जाते हैं, जिसके जवाब में I guess गाया ने थॉर की फिजिकल स्ट्रेंथ को यूज किया होगा gravik के हाथ को रोकने के लिए। एंड ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि गाया का हाथ किसी भी अजीब तरीके के ट्रांसफॉर्मेशन से नहीं गुजरा। हो सकता है कि यहां पर गाया ने कैप्टन या विंटर सोल्जर के जो सुपर सोल्जर वाली स्ट्रेंथ है, सुपर स्ट्रेंथ, उसको यूज किया हो, इसीलिए यहां पर हमें कोई भी ट्रांसफॉर्मेशन देखने को नहीं मिला। बट आप ही सोचो, क्या कैप्टन अमेरिका इतना स्ट्रांग है कि वो हल्क का हाथ रोक सके? मुझे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में जरूर बताइएगा। अब आते हैं गाया के काउंटर अटैक पर, जिसमें गाया ने हल्क के हाथ का यूज किया था, जिसके बाद हम देखते हैं कि gravik का एक हाथ ग्रूट का है, वहीं दूसरा हाथ एबॉमिनेशन का है। प्लस पता नहीं क्यों gravik के दोनों कान भी एबॉमिनेशन के जैसा हो गए थे। Coming back to Giah baby, जो कि एक्सट्रीमिस्ट को यहाँ पे यूज कर रही थी, एंड गाया को बेबी बुला देने के वजह से ऑफेंड होने वालों, मैं आपको बता दूं कि बेबी मैंने यहाँ पे इसलिए बोला है क्योंकि आप यहाँ पे सिर्फ ड्रैक्स का एक हाथ को देखो, ऐसा लग रहा है मानो किसी बच्चे का है। ये देखकर तो मुझे डेडपूल की याद आ गई थी, लेकिन उसको यहाँ पे नहीं लाते हैं। Anyways coming back to next power, जो कि आउट ऑफ सरप्राइज आया था, एंड वो था घोस्ट के पावर्स, जिसको गाया यहाँ पे यूज करती है फेस करने के लिए इस कार के थ्रू। एंड इसके बाद gravik कौर का हाथ बना लेता है, जिससे गाया भी कॉपी कर लेती है। बट जैसा कि स्मार्ट बच्चे करते हैं ना, उतना ही कॉपी करो जितना पता ना चले, इसीलिए गाया यहाँ पर अपने राइट हैंड को फ्रॉस्ट बीस्ट में ट्रांसफॉर्म करती है, जो कि हार्ड आइस बना सकता है। थॉर द डार्क वर्ल्ड में जब उस बीस्ट को अर्थ में दिखाया गया था इस सीन के अंदर, तो ऐसा लगा था कि उसको मजाक में डाल दिया है, बट फाइनली उसका यूज होते हुए हमें यहाँ दिख रहा है, जहां पे शील्ड वालों ने उसका डीएनए तक को निकाल लिया होगा हार्वेस्ट में डालने के लिए। एंड हाँ, अगर कोई सोच रहा है कि घोस्ट की पावर्स इनके पास कैसे आई, तो बॉस मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि जब घोस्ट पर एक्सपेरिमेंट हो रहा था शील्ड में, तभी उसका वहां से डीएनए ले लिया गया। सेम गोज फॉर एबोमिनेशन, जो कि इतने समय से जेल में था और उसका खून तो सिर्फ हमें हल्क मूवी के अंदर गिरते हुए देखने को मिला था। खैर, अब आते हैं अगले पावर की ओर, जहां हम देख पाते हैं कि gravik इबोनी मॉ के पावर्स को यूज करता है जिससे हमें ये पता चलता है कि टेलीकिनेसिस की पावर जो इबोनी मॉ यूज करता था वो उसके बॉडी से एफिलिएटेड था, ना कि किसी मैजिक से। वेल, इसके बाद gravik अपने पैर को ट्रांसफॉर्म कर लेता है हल्क में और उससे किक करता है giah को, जो कि मुझे इनक्रेडिबल हल्क की इस किक की याद दिलाती है जो कि आज भी पूरे एमसीयू की बेस्ट किक में से एक है। इसके बाद gravik अपना राइट हैंड को थैनोस के जैसा बना लेता है, वहीं दूसरा हाथ वो कल ऑब्सीडियन के जैसा बना लेता है, जिसके रेस्पॉन्स में giah भी कल ऑब्सीडियन के जैसा हाथ फॉर्म कर लेती है और चार्जिंग करने लगती है। और इसी दरमियान वो खुद को कैप्टन मार्वल के बाइनरी फॉर्म में भी ट्रांसफॉर्म कर लेती है, जिसे gravik भी तुरंत कॉपी कर लेता है। एंड इसके बाद तो gravik थैनोस वाले हाथ से giah के कैप्टन मार्वल वाले हाथ को तोड़ देता है। एज आप यहाँ पे क्रैकिंग साउंड सुनते हैं, मतलब कि थैनोस कैरोल की हड्डी तक को तोड़ सकता था अगर वो इन्फिनिटी स्टोन्स की पावर को यहाँ एब्जॉर्ब करके तेजा नहीं बन रही होती। एनीवेज, यहाँ giah भी दिमाग से काम लेती है एंड वो खुद को मैंटिस में ट्रांसफॉर्म करती है एंड gravik को सुला देती है, ठीक वैसे ही जैसे थैनोस को टाइटन में सुलाने का प्लान बनाया गया था इन लोगों द्वारा, और मैंटिस ने यहाँ पे कोशिश भी की थी। लेकिन मेरे ख्याल से यहाँ पर इसका असर सिर्फ कुछ सेकंड के लिए रहता है, जिसका कारण ये हो सकता है कि गिरते ही gravik को होश आ गया होगा, क्योंकि उसको जोर का झटका धीरे से लगा होगा, जिसके बाद से gravik यहाँ पे कैप्टन मार्वल के जैसे एनर्जी बीम छोड़ता है, जिस-, जिसके रेस्पॉन्स में giah उसको डॉज करके सुपर हीरो लैंडिंग करती है, जो कि सुपर हीरो होने के लिए नेसेसरी पोज है I guess, है ना ये लेना।
Hair when you're fighting with the arm and the hair and you do. Ugh, that was disgusting.
खैर इसके बाद giah कोई भी न्यू पावर यूज नहीं करती है, वही कल ऑब्सीडियन एंड कैप्टन मार्वल के पावर के दम पर ही gravik को यहाँ पर निपटा देती है। वैसे इस फाइट से हमें कई सारी चीजें पता चली, जैसे कि giah उन पावर्स को यूज कर सकती है जो कि यूजर के बॉडी से रिलेटेड है, जैसे कि स्ट्रेंथ। बट अगर किसी के पास फेजिंग की पावर है अपने बॉडी के वजह से, जैसे कि घोस्ट, तो उसको भी यूज किया जा सकता है, या फिर खुद को हील करने की पावर हो जैसे कि एक्सट्रीमिस के पास था, तो उसे भी वो यूज कर सकती है। इसके अलावा अगर आप ध्यान दोगे तो giah ने कैप्टन मार्वल के पावर्स को सिर्फ यूज ही नहीं किया, बल्कि वो फुल बाइनरी मोड में चल गई थी, मतलब कि कैप्टन मार्वल के फुल पोटेंशियल में, जिसमें उसकी आंख तक ग्लो कर रही थी। एंड सबसे डराने वाली बात तो ये है कि हमने तीन पावर्स को एक साथ काम करते हुए देखा हुआ है इस शॉट के अंदर, जहां gravik थैनोस का हाथ, कल ऑब्सीडियन का हाथ और कैप्टन मार्वल के पावर्स को यूज कर रहा था। इसके अलावा उसकी बॉडी भी जैक्ड अप लग रही थी, मतलब कि और भी किसी कैरेक्टर के पावर्स यहाँ पे शायद तक यूज हो रहे होंगे, जिसको अभी के लिए तो हम लोग साइड रखते हैं, लेकिन यहाँ पर तीन पावर्स यूज होते हुए तो हम आराम से देख सकते हैं, जिसको giah भी कर सकती है। एंड अगर ऐसा हुआ तो I am pretty sure कि अर्थ में ऐसा एक भी कैरेक्टर फिलहाल तो मौजूद नहीं है जो कि उसको टक्कर दे सकता है, एक्सेप्ट डॉक्टर स्ट्रेंज।
मेरी क्यों नहीं? क्यों?
डिग्री नहीं ना तेरे पास।
उसमें भी मुझे थोड़ा सा डाउट है कि डॉक्टर स्ट्रेंज अभी अर्थ में है या नहीं, क्योंकि Doctor Strange Multiverse of Madness के एंड में हम लोगों ने देखा था कि डॉक्टर स्ट्रेंज क्लिया के साथ डेट पर गए हुए थे डार्क डायमेंशन के अंदर, तो वहां पर अभी क्या चल रहा है ये वही लोग जानते हैं, और अर्थ में अभी डॉक्टर स्ट्रेंज है या नहीं ये तो हम नहीं जानते। प्लस एक और चीज जिसको हम लोग काउंट नहीं कर रहे हैं फिलहाल के लिए, वो ये है कि थॉर के ब्लड से गाया को क्या पावर्स मिले हैं। क्या सिर्फ उसको सुपर स्ट्रेंथ मिला होगा जो कि गॉड्स लोग के पास मिनिमम रहता है, या फिर उसको लाइटनिंग पावर भी मिले होंगे, क्योंकि थॉर के पास जो लाइटनिंग पावर है वो म्योनिर से नहीं बल्कि उसके अंदर से आती है। एंड अभी तक हम लोगों ने देखा हुआ है, जैसे कि आप इवोनी मॉ को ले लीजिए या फिर कैरोल डैनवर्स को ले लीजिए, इन दोनों के पावर्स इनके बॉडी से आती है। तो हो सकता है कि गाया शायद तक थॉर के लाइटनिंग पावर तक को यूज कर सकती है। एंड अगर ऐसा है तो बॉस ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि अब एमसीयू के अंदर कौन है सबसे ज्यादा पावरफुल। यहाँ पे एक्सपीरियंस के मामले में शायद तक गाया बहुत नीचे आए, लेकिन पावरफुल होने का फायदा ये होता है कि आपके पावर अगर बहुत ज्यादा हो तो सामने कोई टिक भी नहीं पाएगा। वेल, अभी तक तो हमने सिर्फ प्लस पॉइंट्स ही गिनवाए हैं, अब हम लोग थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट्स भी गिनवा देते हैं, और वो ये है कि गाया के पास इतने सारे कैरेक्टर्स के पावर्स हैं तो ऑब्वियसली उन कैरेक्टर्स के वीकनेसेस भी होंगे। जैसे कि जब यहाँ पे गाया फेजिंग पावर को यूज करती है घोस्ट का, तो हम उसको हाँफते हुए देख सकते हैं, मतलब कि ये चीज उसके बॉडी के ऊपर बहुत ज्यादा टोल मार रहा था। हो सकता है ऐसे ही बाकी सारे कैरेक्टर्स के पावर भी गाया के ऊपर कुछ ना कुछ असर कर रहा हो, लेकिन क्योंकि वो यहाँ पे रेज में थी और उसको gravik को हराना था, इसीलिए शायद तक उस चीज पर फोकस नहीं किया गया और हमें नहीं दिखाया गया कि उसकी लिमिटेशंस क्या है। वैसे भी हमने gravik को मरते हुए देखा है, तो ये बात तो साफ है कि इसको भी हराया एंड मिटाया जा सकता है। खैर ये तो मेरा breakdown था कि गाया के पास कितने पावर्स हैं एंड कितने हो सकते हैं। अब आप मुझे बताओ कि जिस कैरेक्टर को आपने सोचा था कि वो गाया को हरा सकता है, क्या गाया के पावर्स को जानने के बाद भी आप उसी कैरेक्टर के साथ खड़े हैं, या अब आप मेरी इस बात से अग्री करते हैं कि G'iah is the strongest character on earth in MCU right now? To be honest ये पहली कैरेक्टर है वांडा के बाद जिसने मेरा ध्यान खींचा है फीमेल सुपर हीरोज के साइड से, and now I am big fan of her. वैसे भी किस किस को लगता है कि gravik वर्सेस गाया का फाइट एक लाइव एक्शन वर्जन था केविन वर्सेस एग्रेगोर का, जहां दोनों ही कैरेक्टर डिफरेंट एलियंस के पावर को यूज करते हैं लड़ने के लिए। अंतर सिर्फ इतना है कि केविन वर्सेस एग्रेगोर में केविन डोमिनेट कर रहा था एंड फाइट एक तरफा सा लग रहा था, वहीं यहां पर ये फाइट बैलेंस था जहां कभी gravik डोमिनेट कर रहा था तो कभी गाया। वेल, मुझे मालूम है कि सीक्रेट इन्वेजन के पास कई सारे सवाल होंगे आपके मन में, तो अगर आप उसके ऊपर वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट से क्वेश्चन वाले अगले एपिसोड में मैं सीक्रेट इन्वेजन से जुड़े क्वेश्चंस उठाने वाला हूं, तो जितने भी सवाल हैं आप उनको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।
खैर तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आप सभी ठीक हो, टाइम से खाना पानी पीते रह रहे हैं, प्लस एक्सरसाइज भी कर रहे हैं ताकि आप हेल्दी एंड हाइड्रेटेड रहे। इसके अलावा अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया हो या फिर हमारी कंटेंट अच्छी लगी हो और ऐसे ही वीडियोस अगर आप देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, प्लस बेल आइकन दबा दे ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी आपके जैसा एंजॉय कर पाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखे एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते जाएं। Thank you for watching this video, stay tuned.